नमस्ते, आप सभी का स्वागत है आज के इस कार्यक्रम में। और आज हमारे साथ है Puneet Sahani जी, बहुत दिनों बाद, और आज हम चर्चा करेंगे कि किस प्रकार से आप जो आजकल सुन रहे हैं कि सनातन धर्म के ऊपर प्रहार हो रहे हैं दक्षिण भारत में Stalin Putra द्वारा, तो अकेले Stalin Putra द्वारा नहीं हो रहे, ये उत्तर भारत में SGPC द्वारा भी हो रहे हैं। और कैसे हो रहे हैं, क्या हो रहे हैं, दोनों के बारे में बात करते हैं Puneet Sahani जी से। स्वागत करें Puneet Sahani, आपका स्वागत है पुनीत जी।
जय माँ भारती संजय जी, आपके लिए जय माँ भारती और खालिस्तानियों के लिए पुलिस आगी पुलिस।
<laughs> एक्चुअली वो करेक्ट प्रोनाउंसिएशन जो है ना, वो कोई पंजाब वाला ही बता सकता है। हम लोग करते हैं कोशिश, पुलिस आ गई पुलिस। <laughs> तो आजकल हम देख रहे हैं, आपने देखा होगा, आपका भी कमेंट आया था, देखा था मैंने Twitter पे कि ये जो स्टालिन ने एक बड़ी भद्दी बेहूदी सी बात की, वो लगभग उसी तरह की है जैसे ये SGPC वाले करते हैं।
जी।
तो ये स्टालिन वाले के बारे में आपका क्या कहना है?
नहीं संजय जी, असल में ये आपकी बात बिल्कुल ठीक है और एक असल में ये इशू थोड़ा बड़ा है और ये हमारे से भी ज्यादा ये वेस्ट के लिए इम्पोर्टेंट है, क्योंकि वेस्ट क्या करता है या कोई भी क्या या इस्लाम को कोई समझने की कोशिश करता है ना, वो सोचते हैं जैसे नॉर्मल है जी जी मानो महाराष्ट्र का इलेक्शन है, अच्छा अच्छा ये ग्रुप है, ये इनकी डिमांड है, ये बिजली बिजली कर दी, ये हो गया इलेक्शन। इट इज नॉट, एक आइडियोलॉजी है और वो जो आइडियोलॉजी है उसके पीछे आप अब जैसे इन्होंने शोर मचाया हुआ जी, ये जो ये इस्लामिक कट्टरपंथ आ गया क्योंकि जी अमेरिका फॉर अमेरिका की फॉरेन पॉलिसी, ओ भाई अमेरिका ने सारा मुसलमानों का साथ दिया था, मतलब जो आप युगोस्लाविया वॉर्स देखो ना, तो उन्होंने बोस्निया का साथ दिया हुआ था, जो साइप्रस पे टर्की का कब्जा किया उसका अमेरिका ने साथ दिया हुआ था। ये तो बिल्कुल बकवास बात करते हैं, इसका कोई सिर पैर ही नहीं है कि अमेरिका तो इनके साथ था बिल्कुल, कि अमेरिकन फॉरेन गरीबी ने कर दिया, वो भाई वो पढ़े लिखे जाके उसको मार रहे हैं कि आतंकवाद कर रहे हैं। तो एक सोच है कि एक किसी को काफर कहना और फिर एक इंटेलेक्चुअली स्टंटेड हो जाना कि हमारा बस यही दायरा है कि हम एक किताब के अंदर ही सोचेंगे और हम एक वो जो है क्या कहते हैं एक अलग कौमियत है। तो ये संजय जी असल में ये तीनों मतलब ये चढ़े हैं ना, आप ये देखो इमीडिएटली ये आ जाते हैं, सेम पीरियड में आ जाते हैं। जैसे ये जो सिंह सभा अकाली मूवमेंट है, या आप ये देखिए जो इसके ऊपर वेंकट धुलीपला ने बहुत अच्छी किताब लिखी थी, वो जो ये जो मेकिंग अ न्यू मदीना जो इन्होंने यूपीसीपी के अंदर इस जो अपना बनाया था ये मुस्लिम लीग वाला, और ये द्रविडियन मूवमेंट भी आप देखो ना संजय जी, ये बिल्कुल मैं इसके ऊपर Sanjay ji when I see कि ये क्या जुबान यूज कर रहे हैं या इनकी क्या हरकतें हैं कि ब्राह्मणों को डीमनाइज करना या उसको डायरेक्ट एक्शन कर देना या किसी को काफर कहना या किसी के मतलब सोचना एक किताब के अंदर सारा ज्ञान भरा पड़ा है या हम अलग कौमियत है, तो इनके सारे स्लोगन्स हैं।
हम्म। हम्म।
और ये जो संजय जी जो मेरा है, मैंने आपके चैनल पे भी किया और वो मकबूल भी हुआ और लोग उसको बहुत बोलना भी शुरू हो गए। जो मुस्लिम लीग और अब ये जो अकालीज हैं, ये तो मैं पहले ही कह रहा हूँ ये मुस्लिम लीग है और इसका इतना एविडेंस भी दे दिया। But I think somebody should also do research on this कि ये जो साउथ इंडिया वाले हैं ये बिल्कुल ये जो द्रविडियन मूवमेंट है सेम है। मैं तो ये देख रहा हूँ कि इनके जो लैंग्वेजेस हैं, स्लोगन है और ये जो क्या कहते हैं अपना जो टाइमलाइन है, that matches exactly with the movements that the British you know in a way वो पेट्री डिश में डाल के उन्होंने बनाया। बट ये है कि इनका अब जैसे लिटरेचर तमिलियन में है या साउथ इंडियन में है तो मुझे इतना समझ नहीं आता, तो मैं इतनी अथॉरिटेटिव दे के बात नहीं कर सकता। जैसे मुस्लिम लीग का तो मैं हर बार हवाला दे देता हूँ, देखो यहाँ पे ये लिखा, यहाँ पे अकालियों ने बोल दिया। But actually all these movements are वो engineered by the British and the thing is you have to confront the ideology. जैसे वो जो अन्ना मलाई अब कोशिश कर रहे हैं ना, इसका कोई जो ये केजरीवाल या ये even to an extent mister Modi की खिलाफ ला के अपने साथ मिला लो, इसका कोई इलाज नहीं है। जो अकालियों का भी था, खिलाफ ला के तुमने क्या कर लिया, तुमने पंजाब की पूरी जनरेशन तबाह कर दी और वो टेररिज्म अब वो दोबारा वो देखो दोबारा से बकवास कर रहे हैं, बिकॉज जो वो आइडियोलॉजी थी उसको कभी इन्होंने डायरेक्टली कन्फ्रंट नहीं किया जो हम आज कन्फ्रंट कर रहे हैं और सबूतों के हिसाब से दे रहे हैं।
हम्म।
और इस ये इस्लामिक कट्टरपंथ का भी यही जवाब है कि ये नहीं कि जिनको खिलाफ ला दो कि वो मौलवी के साथ कोई फोटो खिंचा लो या कुछ करा लो। You have to confront the ideology that is you know spreading hatred. That is my understanding.
हाँ, और वैसे भी जो ये, ये जो आपके ये स्टालिन जूनियर जो बात कर रहा है, वो भी किसकी बात करता है? वो एक वो पेरियार नाम का एक बड़ा ही एक जिसको हम कह सकते हैं कि एक बड़ा ही आ, गिरा हुआ व्यक्ति, जिसके लिए नेहरू ने कहा था कि he is a lunatic and he is a pervert, he should be put behind bars. Kamaraj को चिट्ठी लिखी थी, वो ऑन रिकॉर्ड है। और ही he was he he behaved exactly like lunatic, उसीलिए उसका जो है वो धीरे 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 पूरी तरह से उसका जो इफेक्ट था वो ख़त्म हो गया। उसने अपनी दत्तक पुत्री से विवाह किया, उसने कोई भी ऐसा वर्ग नहीं है जिसको गालियां नहीं दी हो।
अच्छा संजय जी, ये जो है ना देखो अब आप ये जैसे आप कंपेयर करो, ये जो मैं है ना अब ये कार्ड छाट के करते हैं, अब देखो जो भिंडरावाला था, ठीक है, अब अब देखो औरंगज़ेब है, उससे हमारा मतलब है, बट औरंगज़ेब में कुछ तो था।
हम्म।
औरंगज़ेब छियासी साल की उम्र में मराठों के साथ घोड़े पे बैठ के युद्ध लड़ने जाता था आगे से। जो भिंडरावाला है वो छत्तीस साल की उम्र में अकाल तख्त के अंदर चूहे के जैसे छुप गया, ठीक है। अब आप जो पेरियार है, मैं कोई इसका अथॉरिटी नहीं हूँ, बट मेरे को कोई दिखा दे कि इसने भिंडरावाले जैसे नफरती जुबान बोली हो, कि स्टेज पे चढ़ के बोला हो कि मेरी अगर बस नहीं छोड़ी तो मैं पाँच हजार हिंदुओं को एक घंटे के अंदर कत्ल कर दूँगा, ये भिंडरावाला बोलता था। भिंडरावाला ने अकाल तख्त के अंदर, ये शेखर गुप्ता ने रिपोर्ट की हुई है कि उसके अंदर जो है ये अकाल तख्त के अंदर एक लड़की के और जो वो मार मार के उसके टुकड़े करके उसके बोरियों में निकाला, जो वहाँ पे बंदे थे उन्होंने कहा उसके अंदर उसका बलात्कार किया, उसके गुप्त के अंदरों के अंदर इन्होंने तलवारें मारी। ये भिंडरावाला, इसके हम सबूत दे चुके हैं कि अकाल तख्त के अंदर इन्होंने पाखाना किया। तो अब संजय जी ये है, बट ये तो हिम्मत नहीं होती। I tell you a very interesting thing, जो मेन बुक आई ना ब्लू स्टार के बाद, उस बंदे का नाम था मार्क टली एंड सतीश जैकब, दो बंदों ने लिखी। उस किताब के अंदर लिखा हुआ है भिंडा भिंडरावाला ओग्र था। ओग्र आप समझ गए ना कि बिल्कुल विक्षिप्त और मतलब मतलब अगलीएस। और वो जो बंदा मैंने देखा वो अब एक साल पहले, उसको खालिस्तानियों ने इतना परेशान किया और मतलब उसको किया कि आप क्या जवाब देना चाहते हैं, क्या जवाब देना चाहते हैं, ये ये वो, वो कहता हाँ जी भिंडरावाला संत था। मतलब ये जो है ना कि आप बुलिंग करवा के उसको कर लो और ये सारे के सारी सेन वायलेंस बंद करो, हो सकता है कि हमारी जैसी आवाजें अगर बंद कर दी जाएँ तो क्या सा, सारे भिंडरावालों को संत करना शुरू कर दें। यही पेरियर का हिसाब है। उस टाइम के जो लोग देख रहे थे कि ये क्या विक्षिप्त आदमी है और ये क्या पागलपन ही करी जा रहा है, उसको बेसिकली वो तभी नेहरू भी कह रहा था कि भैया ये परवर्ट है, बट इन्होंने इंस्टीट्यूट कैप्चर कर लिया, पॉलिटिक्स कैप्चर कर ली और एक अपने तरीके का नैरेटिव चला दिया। आज वो कहते जी पेरियार बहुत महान आदमी था। यही भिंडरावाला के साथ हो रहा
हाँ, वैसे तो प- पेरियार का ब- म- महान <laughs> एक तमिलनाडु का एक सेक्शन है, उसके अलावा कोई नहीं कहता। और ख़ासतौर से जो हमारे जो ये लेफ्टिस्ट वगैरह है ना, उनके लिए पेरियार जो है वो बहुत महान है, बाकी तो सबके लिए जो है वो बहुत ही घृणित आदमी था। अब बात करते हैं आपके आजकल जो है वो SGPC थोड़ा सा वापस एक्टिव हो रहा है, मैंने सुना, और बड़ा नैरेटिव बना रहा है, कह रहा है कि इस्लाम और अ, सिक्खी जो है वो एक है और <laughs> हिंदू धर्म या सनातन धर्म वो अलग है।
है। संजय जी दो चीजें हैं इसमें, एक उनकी बात सच भी है गलत भी है। <laughs> जैसे सिक्खी तो हम अब जैसे संजय जी एक है, ये गिने चुने करते रहते हैं, जो एक बार आपकी यहीं धज्जियाँ उड़ाई थी ना, तो एक होते है पता नहीं मैं ना प्रथम गणेश मनाऊं, उसको कोई जवाब दो मैं ना प्रथम गणेश मनाऊं, उसका कंटेक्स्ट ही कर दिया कि वो देवी की स्थिति है। एक और लाइन है कि आज वो मैं आपको दिखाऊँगा जिसमें लिखा है राम रहीम कुरान पुराण ने एक कहे मत एक नम, वो बार बार बोलेंगे, अब उसका भी देवी स्तुति, देवी स्तुति का कॉन्टेक्स्ट है। तो संजय जी ये जो है ना सिक्खी तो थी सनातन धर्म, बट ये जो इन्होंने बनाया हुआ है वो झूठ नहीं बोल रहे, ये बिल्कुल इन्होंने एक इस्लाम बनाया हुआ है जो सिक्खी है, जो SGPC वाली है, और ये सस्ता नशा है, ये बूटलेग कॉपी ऑफ इस्लाम है। इस्लाम चलो ओरिजिनल तो है कि वो जो बोल रहे हैं अपना बोल रहे हैं, आपको उनसे परेशानी है तो ठीक है आप लड़ो, ये तो उनकी कॉपी करके बैठ गए। जो सारी की सारी उनकी डॉक्ट्रीन है और उनकी हरकतें हैं, आज हमको दिखाएंगे कि क्या का क्या ये मार रहे हैं। मतलब कोई चौथी पास भी अगर वो जो ये बोल रहे हैं उसका देख ले, अच्छा ये क्या लिखा हुआ है, इसकी दो लाइनें ऊपर क्या है, दो लाइनें नीचे क्या है, तो पता लग जाएगा कि ये बिल्कुल ही झूठ बात है। बट ऐसे बंदे जो हैं वो इनके पता नहीं इंटेलेक्चुअल जीनियस बने हुए हैं, वो इनके पता नहीं पोप बने हुए हैं, जिनको दो कौड़ी की अकल नहीं है, वो क्या बकवास कर रहे हैं। तो चलिए संजय जी, मैंने आपको वो, वो पांच छह स्लाइडें दी थी, अगर वो आप देख लें तो वो पता लग जाएगा ये क्या, you know it is so shameful कि इनका क्या इंटेलेक्चुअल लेवल है।
<laughs> हाँ, पहले वो आपके वो ले लेता हूँ मैं स्क्रीनशॉट राम रहीम वाला।
हाँ जी, हाँ जी,
और उसके बाद फिर इनकी कौन सी वो जो इस्लामी वाली जो है वो लेंगे।
हाँ जी। तो संजय जी जितनी देर में, हाँ मैं आपको बताता हूँ संजय जी, जैसे ये ये एक लाइन है ना, ये लाइन का भी बताएंगे ये क्या, ये लाइन को इसका ये लिटर्जी का पार्ट नहीं है, एक सिख लिटर्जी है, मतलब जैसे चार पांच बाणियां आप गुरुद्वारे में पढ़ी जाती हैं, ठीक है।
तो ये वाली स्लाइड दिखाइए। ना
अब इसका कोई कॉन्टेक्स्ट नहीं है, बट ये अपने आप को हिंदुओं से अलग दिखाने के लिए इस लाइन को बार बार बीच में बोल देते हैं। जैसे शाम की प्रार्थना हो रही है उसमें बोल दो, कहीं कुछ आ, वो संध्या चल रही है उसमें ठोक दो। अब ये जो लाइन बार बार बीच में ठोक रहे हैं अपने आप को हिंदुओं से अलग दिखाने के लिए, अब उसके दो तीन लाइनें ऊपर और दो तीन लाइनें नीचे क्या वो पढ़ ले तो देखे उसमें क्या निकल के आता है, you know.
जी हाँ, ला रहे हैं ऊपर अभी, तब तक आप बोलते रहें,
हाँ जी, तो संजय जी ऐसा है कि कोई <laughs> मतलब आप सोचो कि कोई भगवत का पाठ चल रहा है, ठीक है, उसमें से कोई पता नहीं कोई वो कोई क्या कहते हैं मांडू, मतलब कोई दूसरी लाइन आके मारना शुरू कर दे, उसका कोई लेना देना नहीं।
अभी शो करेंगे।
मतलब देर इज अ लिटर्जी कि आप इसको पढ़िए, इसको पढ़िए, इसको पढ़िए, इसको पढ़िए, इस लाइन का कोई लेना देना नहीं है। इसको कॉम्पोजिशन के बीच में घुसा रहे हैं, इसको लिटर्जी के बीच में घुसा रहे हैं कि बस हमें ये दिखा दें कि जी ये हम हिंदुओं से अलग हैं, बल्कि वो जो गुरु गोबिंद सिंह जी ने लिखा हुआ है वो वो वही दोबारा वो निकलेगा जो इन्होंने पहले वो मैंने प्रथम गणेश मनाओ वाला ड्रामा किया हुआ है। तो you know
नहीं, वो तो अब दशम ग्रंथ को तो मानना ही बंद कर दिया ना उन्होंने तो। दशम तो
संजय जी कैसे, जी मैं ये बता रहा हूँ ना, आप दशम ग्रंथ जैसे आपकी अरदास है, जो आपकी हर टाइम जो भी सिख प्रार्थना करता है वो दशम ग्रंथ से आ रहा है। जो आपकी जो अभी मैं बता रहा था ना लिटर्जी होती है, जैसे आपको पांच बाणियां पढ़नी है, जैसे कोई अगर अमृतधारी सिख भी बनता है तो उसको पांच ही पढ़ना पड़ता है, गुरुद्वारे में पांच पढ़ी जाती है, उसमें से तीन दशम ग्रंथ से आ रही है, तो कैसे निकाल दिया भैया? तो ये ये यही बता रहे हैं ना, ये तो मैं ये इंटेलेक्चुअल इतनी डिसऑनेस्टी है, ये निकालना तो निकाल दो, अगर ये निकाल दोगे तो वो सिर्फ वो ग्रंथ साहब रह जाएगा, पूरा पूरा वो जो है वैष्णव भक्ति है उसके अंदर है। ये जो सारा अलग ये आइडेंटिटी है, ये जो और ये जो शाक्त है और ये शस्त्र है, ये तो दशम ग्रंथ से आ रहा है, तो इसको कैसे निकालोगे? बट उसमें देवी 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 है, अगर कोई भी इसको ईमानदारी से पढ़ ले।
हाँ, वो वो तो है ना, जैसे वो आपके वो अ, ये जी जी ये आ गया आपका।
हाँ जी, तो संजय जी ये जो लाइन है ना, इसको ये ये दो लाइनों को इतनी टन टन करके ये बोलते रहते हैं। आप इसके ऊपर की दो तीन लाइनें और दो तीन लाइनें नीचे पढ़ दीजिए और देखिए क्या इसका असल में किस संदर्भ में क्या गया, आपके होश उड़ जाएंगे। आप पढ़िए जरा।
हम्म। ग्रंथ सकल पूर्ण कियो भगवत क्रिया प्रसाद कृपा प्रसाद, पांच गहे जब ते तुम्हें तब ते को आंख तरे नहीं आनियो।
हम्म।
राम रहीम पुराण कुरान अनेक कहूँ मत एक न मानियो। समित शासन वेद सभे बहुभेद कहे हम एक न जानियो। स्त्री असिपान क्रिया तुमरी करी मैन कहो सब सम तोहि बखानियो। सगल द्वार कर छावि के गयो तुहारो द्वार, बाहि गहे के लाज असि गोविंद दास तुम्हार।
हाँ जी, और उसके नीचे भी एक लाइन है वो।
लो स्त्री रामायण समापतम सतु शुभम सतु।
अच्छा संजय जी देखिए ये क्या है, ये रामायण जो गुरु गोबिंद सिंह जी ने लिखी है उसके एंड की लाइन है। अब देखिए पहली बात तो ये रामायण है। अच्छा ये शुरू कैसे होती है कि भगवत कृपा से मैंने ये कंप्लीट कर दिया, ठीक है। अब बात आ गई भगवत की, तो गुरु गोबिंद सिंह जी क्या करते हैं, जब भी भगवत की बात करते हैं वो हमेशा स्पेसिफाई करते हैं कि मैं शाक्त पूजक हूँ, ठीक है। तो उन्होंने लिखा कि जब मैंने तुम्हारे पा जब से मैंने तुम्हारे पैर पकड़े हैं। अब ये भाई अगर कोई वाहिगुरु है, कोई हवा में है, तो पैर कैसे पकड़ लिए? कहते जब से मैंने तुम्हारे पैर पकड़े हैं मेरे आंख में और कोई नहीं आया। तो राम रहीम कुरान और ये जो वेद सारे ये अलग अलग बातें कह रहे हैं, मुझे कुछ समझ नहीं आई। मैंने श्री पान, अब देखिए संजय जी, जैसे मृग पानी गए शिव जी कि उनके हाथ में मृग है, सारंग पानी कौन है कि विष्णु है जिसके हाथ में सारंग है।
विष्णु जी। हम्म।
हाँ, चक्रपाणी कौन है? कृष्ण जी। अब अस्सी आपको वो बताया था, ये जो भीष्म पितामह शांति पर्व में नकुल को समझाते हैं कि एक तलवार है, धर्म की तलवार है। अब अब अस्सी और अस्सी पान किसके हाथ में? दुर्गा के हाथ में। और श्री अस्पान का क्या मतलब है कि मैं सारा को छोड़ के, हे दुर्गा मैं तेरी शरण में आया हूं, जो तू मुझे बता रही है मैं वही बोली जा रहा हूं। अब ये उन्होंने लिखा हुआ है, उसका क्या मतलब है कि हाँ मैंने ये भगवत कृपा से ये कर दिया, और ये जो उसके अंदर रामायण के अंदर भी लिखा हुआ कि श्री राम जो है विष्णु के अवतार हैं, बट मैं तो देवी के चरणों में हूँ, ये इसका मतलब है। और एंड में ये भी लिखा हुआ है जी ये रामायण यहाँ पे खत्म होगी, ये रामायण की लाइन है, उसको अंदर ये हर जगह बीच में मारी जाते हैं। मैं ना ये क्या कहते हैं वो ये व्हाट यू आर रीडिंग कि राम रहीम कुरान, इसका कोई लेना देना ही नहीं। संजय जी ये ऐसे ऐसे ये पूरी जो मॉडर्न सिखिज्म है ना, ये ऐसे फ्रॉड बना हुआ है कि कोई लाइन है रामायण की, उसकी लाइन उठा के बिना उसके आगे पीछे ऊपर देवी नीचे देवी, बट बीच में से ये लाइन उठा दी कि हमारा तो कोई लेना देना ही नहीं है वेदों से।
हाँ। हाँ। हम्म।
ये ऐसे ऐसा फ्रॉड है संजय जी, और सौ साल से ये बकवास चली आ रही है। जैसे वो भी जो था ना, वो मैं ना प्रथम गणेश मनाऊं, ये कान सिंह नाभा ने शुरू किया आज से सौ साल पहले, और उसको सौ साल तक जो सबसे बड़ा इनका मान लो या जट जटवादी या मैक्सिक जो इनका था, वो Indian Institute of Advanced Study Shimla का पता नहीं प्रेसिडेंट रहा, सबसे बड़ा जो स्कॉलर था वो जे एस ग्रेवाल, वो साला इतना बदमाश था, वो झूठ बोल गया कि ये जो मैंने ये मैंने प्रथम गणेश मनाऊं ये, बल्कि कोई आम आदमी पढ़े तो ये साफ साफ दिख रहा है ये देवी स्तुति में लिखा हुआ है। तो ऐसा इन्होंने सौ साल से फ्रॉड किया हुआ है। और अगर ये फ्रॉड कर रहे हैं, जो ये जो बेचारे वो कोई दीप सिद्धू है या ये क्या कहते हैं, ये कोई हरप्रीत सिंह है, इनकी क्या अकल होगी? संजय जी, ये जो अगर ये धर्म था ना, इसका प्रचार इतना हुआ और ये फैला इतना हुआ, इसका ये था ये लोक भाषा के अंदर है। ये जो आपके सामने लिखा हुआ है, ये मैं कोई पुनीत साहनी इसकी व्याख्या नहीं कर रहा। ये आप अगर जयपुर में बाहर जाते हैं, आप रिक्शे में बैठे हैं, आप उस बंदे को कहें ये क्या लिखा हुआ है, वो आपको मतलब बता देगा इसका क्या लिखा हुआ है। और ये जो अपने पोप बन के बैठे हुए हैं गुरुद्वारों के अंदर, उनको दो कौड़ी की अकल नहीं है कि वो क्या की क्या बकवास मार रहे हैं।
तो वो तो आपसे परेशान है।
<laughs> हाँ जी संजय जी आगे चलिए आगे।
अरे ये अभी मैंने ये सुना था, ये बोल रहे थे कि साहब कि इस्लाम में और हमारे में बड़ा बड़ी समानता है।
हाँ जी, अब संजय जी ये अब ये संजय जी ये जो है ना, इस ये इतनी फजूल बात बोली। असल में आप वो अगर वीडियो चला दे, उन्होंने बोली क्या, क्योंकि हमें तो पता है क्या बोली, बट लोग भी सुन ले कि कैसा पागल आदमी है। और ये जो बंदे ने बोली है, ये कोई ऐरा गहरा बंदा नहीं है, ये जत्थेदार ऑफ अकाल तख्त है। इसका मतलब ये सिख पोप है एक तरह से मान लो आप।
हम्म।
और इसकी क्या अकल है, इसने क्या बात बोली, एक बार इसकी बात दिखाएं जो इसने वर्ड बोला है, और फिर हम वो कंटेक्स्ट दिखाते हैं कि कबीर जी ने वो बात कही क्या थी जो इसने बोला, अगर आप चला सके तो।
हाँ हाँ, वो भी चलाएंगे। आप आप अपनी बात पूरी करें, तब तक ये आता है, आ जाएगा ये।
हाँ जी, संजय जी ये ऐसा है, इन्होंने पता नहीं एक जैसे एक वो लड़का है, आपने I don't know सी उसका भी मैंने आपको वैसे वीडियो भेजा था, जो कहता है जी ये चंद्रयान तो हुआ ही नहीं, वो कहता है जी चंद्रयान ये जो है
<laughs> अब वो तो वो तो खैर पागलपने की बात है, उसको छोड़िए। वैसे आज मैं बताऊं, ये इस, ये स्क्रीनशॉट नहीं, वो वीडियो जो है वो पीली पगड़ी वाले का, वो वाला वो वाला पीली पगड़ी वाला वीडियो वो दिखाना है।
नहीं। हाँ जी,
वो आज थोड़ा हमको जल्दी समाप्त करना पड़ेगा क्योंकि मुझको टाइम्स नाउ पे जाना है एट थर्टी पर।
हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी। तो संजय जी ये ये जो है ना संजय जी, वो आप कह रहे हो ना कि पागल है, पागल नहीं है वो, वो जो बंदा है।
तो हम्म।
आप संजय जी एक काम करिए, आप, आप आपके लिसनर से मैं एक्सपेरिमेंट करता हूँ, ठीक है। वो जो अकाल तख्त के जत्थेदार ने मेरे बारे में स्पीच दी पब्लिक में कि एक बंदे ने हमें परेशान कर रखा है, वो सारे लोगों को पागल कर रखा है।
ये जो बंदा है ये ऐसी फजूल बात कर रहा है कि जी चंद्रयान फेक है, धरती तो फ्लैट है, कोई चंद्र, ये जो चंद्र सूरमा है ये धरती के आसपास, पूरी वो इस्लामिक बात कर रहा है। उसने मेरे बारे में गाली निकालने का एक वीडियो निकाला कि पुनीत साहनी फ्रॉड है, उसको लाख व्यू मिल गए। ये कोई भी एक्सपेरिमेंट कर सकता है कि अगर आपका कोई यूट्यूब चैनल है जिसको 100-200 व्यू मिलते हैं, आप मेरी फोटो डाल के और ये कह दो पुनीत साहनी एक्सपोज्ड, और कोई गुरबाणी की कोई एक लाइन दो पढ़ दो और कोई ये तो बदमाश है, चोर है, आप देखो आपको 1 लाख व्यू मिल जाएंगे, 20-30 हजार तो मिल ही जाएंगे। संजय जी ये तो इतने बौखलाए हुए हैं कि एक बंदे को इनको जवाब नहीं हो रहा। आप कभी करके देखिए, किसी को अपना चैनल पॉपुलर करना है या सब्सक्राइबर लाने हैं तो बस पुनीत साहनी को गालियां निकालो और पुनीत साहनी एक्सपोज कर दो, तो ये दुनिया के जितने मैक्सिकन आपके पैरों में पड़ जाएंगे। आप करिए। Sanjay ji, can you believe that this completely brain dead person who is saying Chandrayaan is fake and earth is flat, और ये जो the sun is revolving around the earth, इसको 1 लाख व्यू मिल गए, इसने मेरे खिलाफ वीडियो बनाया बस।
<laughs>
तो वीडियो संजय जी देखो,
हाँ। वो आ रहा है, आ रहा है, आ रहा है, आ रहा है। थोड़ा टाइम लग रहा है, वो कंसोल से डाल रहे हैं, लोड कर रहे हैं।
हम्म, हाँ जी
जो मेन बात जो है ना कि ये जो नैरेटिव बना हुआ है पूरा का पूरा मैक्स सिक्खी वाला, मुझे तो अब लग रहा है कि लोगों में थोड़ी-थोड़ी चेतना आ रही है, क्योंकि मैं अब कई कमेंट्स देखता हूँ इस तरह की, जब ये लोग बातें करते हैं ना तो उसके पीछे जो है, उसके नीचे बहुत ज़बरदस्त और सिख ही जो है वो कमेंट्स डाल रहे हैं और उनको क्रिटिसाइज़ कर रहे हैं। ये तो थोड़ा बहुत चेंज मुझे दिख रहा है।
संजय जी, Sanjay ji, see there are two parallel processes happening.
ये आ गया आपका, ये ये आ गया।
हाँ जी, इसके ऊपर बाद में बात करेंगे। I think it's an important point.
ਇਹ ਦੱਸਣਾ
हाँ जी, ये सुनाइए, ये क्या महानुभाव कह रहे हैं जो पोप है सिक्खी के। हाँ जी सुनाइए।
ਚਾਹੁੰਦਾ ਹੈ ਕਿ ਸਿੱਖਾਂ ਤੇ ਮੁਸਲਮਾਨਾਂ ਦੀ ਸਾਂਝ ਜਿਹੜੀ ਆ ਉਹ ਸਿਧਾਂਤਕ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਸ੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦੇਵ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਸਾਨੂੰ ਇੱਕ ਰੱਬ ਦੀ ਬੰਦਗੀ ਸਿਖਾਉਂਦੇ ਆ। ਔਰ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਇਸਲਾਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਕਿਹਾ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਇੱਕ ਰੱਬ ਦੀ ਇਬਾਦਤ ਛੱਡ ਕੇ ਕਿਸੇ ਹੋਰ ਨੂੰ ਪੂਜਦਾ ਹੈ ਉਹ ਕਾਫਰ ਹੈ, ਉਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸ੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਦੇ ਅੰਦਰ ਸਾਨੂੰ ਇਹ ਸਮਝਾਇਆ ਹੈ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਇੱਕ ਰੱਬ ਨੂੰ ਛੱਡ ਕੇ, ਇੱਕ ਅਕਾਲ ਪੁਰਖ ਨੂੰ ਛੱਡ ਕੇ ਕਿਸੇ ਹੋਰ ਨੂੰ ਪੂਜਦਾ ਹੈ ਉਹ ਸਾਕਤ ਹੈ, ਤੇ ਸਾਕਤ ਦੀ ਹਾਲਤ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਉਹ ਸੂਰ ਤੋਂ ਵੀ ਬੱਤਰ ਹੈ। ਸਾਕਤ ਤੇ ਸੂਕਰ ਭਲਾ ਰੱਖ ਹੈ ਅੱਛਾ ਗਾਉ।
अच्छा संजय जी, जिनको पंजाबी समझ नहीं आई मैं इसका ट्रांसलेशन कर देता हूँ। इन्होंने कहा इस्लाम और सिक्खी की जो, अ, अ, जो समानता है वो सैद्धांतिक है, और जैसे इस्लाम कहता है कि जो, अ, काफिर है वो बहुत बुरा है, वैसे सिक्खी जो हमें बताई गई है उसमें लिखा है कि जो साकत है वो सुअर से भी बुरा है।
हाँ।
और इन्होंने जो लाइन तोड़ी, अब देखो वो, वो कई कभी आप संजय जी वो जो है ना स्क्रीनशॉट आप लगाइए, असल में हाँ ये आप खुद समझिए, वो ये कबीर जी ने लिखा है।
साकत क्या हुआ? स्क्रीनशॉट, हाँ, वो नेक्स्ट स्क्रीनशॉट दिखा रहे हैं आपको। हम्म।
अब ये कबीर जी ने लाइन लिखी है, इन्होंने अब ये देखो पहले तो कबीर जी का नाम हटा दिया इन्होंने किया, अब आप ये पढ़िए, इन्होंने चार लाइनें, ये मैं नहीं कह रहा, ये इमीडिएटली उसके ऊपर ये क्या कॉन्टेक्स्ट में क्या पढ़ी संजय जी।
हाँ। जियो जियो भगत कबीर की त्यों त्यों राम निवास, कबीर गहगच परियो कुटुंब के काठे रह गईयो राम, आई परे धर्म राई के बीच ही धूमा घाम, कबीर साकत तेसु कर भला राखे आछा गाऊ।
अब संजय जी ये मतलब है इसका, इन्होंने क्या बोल रहे हैं, एक एक लाइन करके चलते हैं। ये बिल्कुल जैसे जैसे भक्ति कबीर की होती है वैसे वैसे उसके अंदर राम का निवास हो जाता है। अब राम के निवास होने से बंदा काफिर होता है या क्या होता है, ठीक है। फिर कहते कबीर ये गहज पड़ियो कि मतलब मेरे घर में ये जो ये कुटुंब में मैं पड़ा रह गया और जो राम है वो सिर्फ मेरे गले में रह गया, ये वो कह रहे हैं। आ गए हो धर्मराय, धर्मराय का मतलब क्या है कि यम आ गया, मतलब मरने का वक्त आ गया। अब ये जो यम है इसमें विश्वास ये काफिर बनाता है कि ये क्या मोमिन बनाता है। आ गए हो धर्मराय, बीच में रहे हो धूमधाम, कि ये धूमधाम ये जो पूरी दुनिया यहीं रहेगी और अब यम आ गया। और वो कह रहे कबीर तेरे से ये जो जो है ये जो तेरे जैसे साक मतलब जिसमें उक्ति हैं, अब इसको इसके अलग अलग ट्रांस जो गुरबाणी में इसका ट्रांसलेशन है नास्तिक की तरह है, जो मेरी है जो जिस कंटेक्स्ट में ये बोल रहे हैं इसका मतलब है जो आसक्तियों में रह गया। कबीर उससे भला तो सुअर है कि वो गांव तो साफ कर देता है। ये अपने लिए कह रहे हैं कि कबीर जो है उसके गले में ही राम रह गया और वो अपनी दुनिया में पड़ा रह गया और तेरे से सुअर भले हैं। और इन्होंने इसकी क्या की क्या ट्रांसलेशन की आप देखो। ये संजय जी हाँ,
तो दूसरी बात ये है जो इसकी बात जो मैंने सुनी वो कहता है कि साहब की इस्लाम में जो है वो एक ही रब का वो किया जाता है। तो भाई सिखी में तो आप तो गुरुओं की भी अरदास करते हो, आप तो गुरु ग्रंथ साहब की भी अरदास करते हो, तो ये एक कैसे हुआ?
अकल हो कहां से आई? आप संजय जी आप देखो, आप विधायक प्रश्न पे जाइए कि वहां पे जो ये बोल रहा है ये क्या बोल रहा है, ये राम नाम है, राम
तो देखिए सनातन धर्म में एक ब्रह्म है, जो जो परम तत्व है वो एक है। अब वो परम तत्व को कोई शाक्त जो है वो दुर्गा कहेंगे, जो वैष्णव है वो महाविष्णु कहेंगे, जो शैव है वो सदाशिव कहेंगे, जो वेदांती हैं वो उसको केवल ब्रह्म कहेंगे, और जो सांख्य वाले हैं उसको पुरुष कहेंगे या परम तत्व कहेंगे। है लेकिन परम तत्व एक ही, उसी को एक ओंकार कहा गया है। और वो पूरा का पूरा वर्णन ओंकार का मांडूक्य उपनिषद में है। मैंने प्रोफेसर जगबीर सिंह के साथ मांडूक्य उपनिषद और एक ओंकार की समानता पर पूरी चर्चा की हुई है, वो वीडियो उपलब्ध है Jaipur Dialogues पर। तो इसका अर्थ ये हुआ कि ये जो आपके जो बड़े-बड़े लोग हैं, इनकी जो आईक्यू है वो इतने कम लेवल की है कि इनसे ब्रह्म, ओंकार, परम तत्व, देवी, इन सब कॉन्सेप्ट्स की तो इनसे अपेक्षा भी नहीं की जा सकती कि ये समझ सकते हैं।
संजय जी, अब ये तो लोग तो जाके मत्था टेक रहे हैं। अब सोचिए ये आदमी ने जैसे कबीर का भी नाम हटा दिया, एंड में बोल दिया और साकत का काफर कर दिया इन्होंने ट्रांसलेशन, बल्कि सारा का सारा है राम नाम का। और संजय जी मैं आपको ये जो है ना, देखिए अगर किसी को इस्लामिक कट्टरवाद समझना है ना तो उसको तमिया को जाना पड़ेगा कि जो तमिया ने जो तेरहवीं शताब्दी में ये सारा लिखा अपना क्या कहते तौहीद और ये सारी चीज लिखी है ना, अगर आपको ये सारा पागलपन समझना ना, एक संजय जी एक बंदा था जिसका नाम है कपूर सिंह। कपूर सिंह एक बंदा था कि वो फ्रॉड करता पकड़ा गया, और उसको फ्रॉड ये नहीं, वो उसने कि मतलब जैसे उसको निकाल दिया नौकरी से, और निकालने वाले उस टाइम के गोरे अफसर थे कि जो जो क्या कहते हैं भारत का विभाजन हुआ और पाकिस्तान से शरणार्थी आए, उसका वो फ्रॉड कर रहा था और उसने केस लड़ा, वो हार गया। उसके बाद ना वो हो गया कि जी मैं सिख हूं, मेरे साथ धक्का होता है। उस बंदे ने संजय जी किताबें लिखी हैं और वो बेसिकली एक तरीके से इन सारे जो एस जी ये मकॉल ये क्या कहते हैं अपना, he is their intellectual fountain head. और उसने ऐसी झूठ झूठ बात बोली है कि जैसे जी मैंने तो जब भगत सिंह को फांसी होने वाली थी मैं वहां पे चला गया, मुझे किसी ने बंदे ने घुसा दिया, भगत सिंह तो माफिया मांग रहा था, तड़फड़ा रहा था, मतलब कोई बंदा भी पढ़े तो कहेगा ऐसे तुझे फांसी की जगह घुसा दिया, और भगत सिंह ऐसी बातें कर रहा था। तो anyways he was a very very bitter person. और उसकी जो सेंट्रल थीसिस है ये है कि जो सिक्खी है उसका सनातन से या क्या कहते हैं भारतीय दर्शन से कोई लेना देना नहीं है। हाँ संजय जी, तो एक बेसिकली जो SGPC ने बनाया हुआ था प्रोफेसर ऑफ सिखिज्म, उसका नाम था सरदार कपूर सिंह, और उसकी ये थीसिस थी कि जो है कि जो सिक्खी है उसका भारतीय सनातन दर्शन से कोई लेना देना नहीं है। ये यहाँ पे आ तो गई, बट ये जो सारे के सारे हैं इसका मिडल ईस्ट से लेना देना है, क्योंकि हमारे में मोनोथीज्म है, हमारे में पैगंबरवाद है, तो जो गुरु है वो गुरु नहीं है, वो पैगंबर है। जो ग्रंथ साहब है ये कोई ये ज्ञान परंपरा का हिस्सा नहीं है, ये किताब है। जो हमारे में जो है क्या कहते हैं पार ब्रह्म का दर्शन नहीं है, हमारे में एक खुदा का दर्शन है। ये उसकी थीसिस थी। And actually it's very interesting, जो हमारे वी एस नायपॉल थे ना, उन्होंने उसका पढ़ा कि वो कैसा पागल आदमी है। He has written in his book what is Million Mutinies when he wrote in 1990s कि ये कैसा एक बिल्कुल ही गधा आदमी है। उसकी ये सारी की सारी थीसिस थी। और मैं बता रहा हूँ संजय जी, जो अनंतपुर साहब रेजोल्यूशन है ना, वो भी कपूर कपूर सिंह का काम है। भिंडरावाले को पागल करने में भी कपूर सिंह का काम है। अब मैं आपको संजय जी एक कमाल की बात आता हूँ, Bhindranwale was actually from a seminary which is Nirmala. Nirmala की क्या, निर्मले क्या होते हैं, ये जो गुरबाणी की होती है, हिंदू पुराण से ये उसकी व्याख्या करते हैं।
हम्म हम्म।
जो गुरुओं ने कहा गया, जो लिखा हुआ है, वो पौराणिक और मतलब जो है हिंदू ग्रंथों से उसकी व्याख्या करते हैं। भिंडरावाला उस परंपरा से आ रहा था जो, और उसके देखो जो लिटरेचर भी उन्होंने प्रोड्यूस किया है वो सारा का सारा वो है, और वो दशम ग्रंथ को भी मानते हैं। बट जब उसको कपूर सिंह ने किया तो वो बेसिकली वो तो बेचारा वो गरीब एक तरीके का पागल मतलब अनपढ़ टाइप आदमी था। ये सारी जो नफरत है कि हिंदू काफर है और ये जो केस, ये सारी की सारी कपूर सिंह की थीसिस थी। तो अगर किसी को ये खालिस्तान भी पढ़ना है ना, एक तो मैकॉलिफ और एसजीपीसी है, द पर्सन हुसने ये भिंडरावाला इज कपूर सिंह। तो ये जो इनको कह रहे हैं कि ये कोई मोनोथीज्म है या प्रॉफिट है या एक खुदा है, ये सारा का सारा कपूर सिंह की हेरा फेरी।
लेकिन आजकल के जो सिख इंटेलेक्चुअल्स हैं वो इसको काउंटर क्यों नहीं करते?
संजय जी, मैं आपको अभी बता रहा था, जैसे वो सतीश जैकब है ना, वो अब वो बीच में बात रहेगी कि वो उसको कह रहा है ओग्र कि भिंडरावाले को, जब वो पचासी में किताब लिख रहा है और 2022 में वो कह रहा है वो संत हो गया। क्योंकि बोलने की तो संजय जी आप सोच ही नहीं सकते ना, क्योंकि इनमें कोई अकल तो है नहीं। ये आपको जैसे मैं आपको बताता हूँ, मैं नाम नहीं लूंगा, जिसको समझना समझ लिया। एक हमारे जानकारी है हमारे बीच में, वो वो अमेरिका में है, वो थोड़ा थोड़ा खालिस्तान के खिलाफ बोलते थे, ठीक है। उन्होंने क्या कहते हैं अपना भिंडरावाले के खिलाफ कभी डायरेक्टली नहीं बोला, बट वो ये जो ये कहते थे कि भारत के साथ मिलके चलो, ये वो सारी ऐसी बात करते थे। खालिस्तानियों ने क्या किया, ये ढूंढ लिया कि उनकी बच्चियां कौन से स्कूल में पढ़ती हैं, और उन बच्चियों की इन बदमाश खालिस्तानियों से इतनी बुरी रैगिंग कराई कि वो बच्चियों की अब थेरेपी हो रही है। तो अगर आप सोचो, आप अगर एक बाप हो और आपकी बेटियां हैं जो स्कूल पढ़ रही हैं और उनको गुंडे मुस्टंडे पकड़ लें और उनको ऐसे करें कि वो मेंटल टॉर्चर में चले जाएं, आप भी आप भी चुप हो जाओगे। तो ये बात तो कभी दलील की थी नहीं, दलील तो इनके पास तब भी नहीं थी, बट इन बदमाशों को आपको डील करना आता है कि नहीं आता, that is the whole question. तो पंजाब में भी ये था कि भाई इनको खुली छुट्टी थी, पॉलिटिशियन भी इनके इधर उधर मिलकर बात कर रहे थे, बट जब लगा कि हाँ भाई कोई गिल्ला है कि सच्ची मुच्ची कोई लड़ाई है, तो सारे पंजाबी खड़े हो गए, इनको महीनों के अंदर सारों को खत्म कर दिया। That is it. These are criminal elements. Are you ready to crack on them and deal with them or not? That is the question. It is not a lawyerly argument that you know you ये कर दो। अब जैसे ये, अब वो मैं आपको बता रहा था, वो जो वो पागल घूम रहा है जो फ्लैट अर्थ वाला, उसने मेरे नाम की वीडियो बनाई, उसको एक लाख व्यू मिल गए। अब संजय जी आपने 25 लाख का इनाम देखा, कोई आया 25 लाख कोई?
तो पहले पहले आप
संजय जी एक मिनट, 25 लाख आप बताइए इंडिया के अंदर कितने ये सिख प्रोफेसर बैठे हुए हैं, हर जगह कॉलेज खुले हुए, पंजाब छोड़ो दिल्ली के अंदर ये खालसा कॉलेज उन्होंने खोले हुए हैं, किसी प्रोफेसर की सैलरी होगी क्या 25 लाख? उनको सिर्फ एक एविडेंस आपको ईमेल करना था, या तो कहना कि हमें कोई फर्क ही नहीं पड़ता 25 लाख से, और तुम्हारी जितनी साल की सैलरी है उतना तुम्हें एक ईमेल में मिल जाता। आपको किसी ने किया 25 लाख?
नहीं। <laughs> उल्टे एक एक पागल किस्म का इंसान जो था वो वो ज़रूर कुछ ना कुछ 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 वो भी डायरेक्ट चैलेंज करने की हिम्मत किसी ने नहीं की। इधर-उधर, कोई इधर बोल रहा है, कोई उधर बोल रहा है। <laughs> और एक आपके ज्ञानी जी ने कहा था ना, वो ज़रा वीडियो दिखाइए और जो ज्ञानी हरप्रीत सिंह जी का।
हम्म। हाँ जी। हाँ, ये मौलवी हरप्रीत सिंह है,
जिन्होंने मौ- नहीं ये नहीं, ये नहीं।
ये फ्लैट अर्थ वाले हैं।
अच्छा, ये फ्लैट अर्थ, चलिए चलाइए, चलाइए, इसको ही चलाइए।
ਜੋ ਹੋ ਕੀ ਰਿਹਾ ਹੈ?
हाँ।
ਸਵੇਰੇ ਉੱਠ ਕੇ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਦੁਨੀਆ 'ਚ ਕਿਸੇ ਕੌਮ 'ਚ ਨਹੀਂ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੋਣਾ ਜਿੰਨਾ ਸਾਡੇ ਹੋ ਰਿਹਾ ਕਿ ਸਵੇਰੇ ਉੱਠ ਕੇ ਇੱਕ ਸੋਸ਼ਲ ਮੀਡੀਆ ਦੇ ਉੱਤੇ ਬੰਦਾ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਉਹ ਇੱਕ ਨੈਰੇਟਿਵ ਸੈੱਟ ਕਰ ਦਿੰਦਾ ਹੈ ਕੌਮ ਲਈ, ਔਰ ਸਾਰਾ ਦਿਨ ਹੀ ਅਸੀਂ ਉਹਦੇ ਆਲੇ ਦੁਆਲੇ ਸੋਸ਼ਲ ਮੀਡੀਆ ਦੇ ਉੱਤੇ ਉਲਝਦੇ ਰਹਿੰਦੇ। ਔਰ ਜਿਹੜਾ ਨੈਰੇਟਿਵ ਸੈੱਟ ਕਰਦਾ ਸੋਸ਼ਲ ਮੀਡੀਆ ਦੇ ਉੱਤੇ ਉੱਠ ਕੇ, ਨਾ ਉਹਨੂੰ ਸਿੱਖ ਇਤਿਹਾਸ ਦਾ ਪਤਾ ਹੁੰਦਾ, ਨਾ ਉਹਨੂੰ ਸਿੱਖ ਸਿਧਾਂਤ ਦਾ ਪਤਾ ਹੁੰਦਾ, ਨਾ ਉਹਨੂੰ ਸਿੱਖ ਰਹਿਤ ਮਰਿਆਦਾ ਦਾ ਪਤਾ ਹੁੰਦਾ, ਲੇਕਿਨ ਉਹ ਸਿੱਖਾਂ ਬਾਰੇ, ਸਿੱਖ ਕਨਸੈਪਟ ਬਾਰੇ, ਸਿੱਖ ਇਤਿਹਾਸ ਬਾਰੇ ਇੱਕ ਨੈਰੇਟਿਵ ਸੈੱਟ ਕਰ ਰਿਹਾ ਹੁੰਦਾ ਤੇ ਅਸੀਂ ਉਹਦੇ ਪਿੱਛੇ ਚੱਲ ਰਹੇ ਹੁੰਦੇ ਹਾਂ। ਕਿੱਡੀ ਕਮਾਲ ਦੀ ਗੱਲ ਹੈ, ਕਿੱਡੀ ਹੈਰਾਨੀ ਦੀ ਗੱਲ ਹੈ ਕਿ ਜਿਹਨੂੰ ਪਤਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਹੈ ਇਤਿਹਾਸ ਦਾ, ਜਿਹਨੂੰ ਪਤਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਹੈ ਸਾਡਾ ਸਿਧਾਂਤ ਕੀ ਹੈ, ਜਿਹਨੂੰ ਪਤਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਹੈ ਕਿ ਸਾਡੀਆਂ ਪਰੰਪਰਾਵਾਂ ਕੀ ਨੇ, ਜਿਹਨੂੰ ਪਤਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਹੈ ਕਿ ਸਾਡੀ ਰਹਿਤ ਕੀ ਹੈ, ਉਹ ਬੰਦਾ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਉਹ ਸਾਨੂੰ ਸਿਧਾਂਤ ਸਮਝਾ ਰਿਹਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਉਹ ਬੰਦਾ ਸਾਨੂੰ ਇਤਿਹਾਸ ਸੁਣਾ ਰਿਹਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਔਰ ਅਸੀਂ ਜਿਹੜਾ ਉਹਦੇ ਪਿੱਛੇ ਲੱਗ ਕੇ ਵਾਹ ਵਾਹ ਕਰ ਰਹੇ ਹੁੰਦੇ।
संजय जी, जिसको पंजाबी समझ नहीं आती, जब हमने ये 25 लाख का किया ना, स्टेज पे खड़े होके और हजारों की भीड़ में इन्होंने कहा कि एक बंदा बोल रहा है उसके पीछे सारे कर रहे हैं, उसको क्या रहत के बारे में पता? ओ भाई तुम्हें पता है, तुम बता दो 25 लाख का इनाम है, या तुम्हारा कोई पट्ठा बता दे, या तुम्हारा कोई प्रोफेसर बता दे, या पूरा का पूरा कोई कनाडा ही बता दे। संजय जी वैसे आप हंस तो रहे हैं, और आप बट ये आप सोचिए कि करोड़ों लोगों की इन्होंने श्रद्धा के साथ कितना बड़ा फ्रॉड किया। ये जो पंच ककार का इन्होंने झूठ बोला, 100 साल तक ये झूठ चला, जिसको हमने, मैंने पर्दाफाश किया। और आपको भी साधुवाद है कि आपने 25 लाख का इनाम लिखा कि कल को ये ना कहते कि जी ये होते कौन है, हम इनसे बात ही नहीं करना चाहते। So this question has been settled forever. But Sanjay ji आप इसको एक एज अ ह्यूमन बीइंग कीजिए कि ठीक है आपका जो भी है आप करते रहिए, बट आप एक भावना करके कि एक बच्चे को बता दिया ये गुरुओं ने ये, ये करते जाओ, ये कितना बड़ा पाप है कि नहीं?
नहीं, वैसे आप जो लगातार इस समय वो चला रहे हैं, जो गुरुओं की जो वाणी है और उस वाणी का जो सही अर्थ है जो आप बताते हैं, तो ये तो कोई भी जो है वो पढ़ेगा गुरुवाणी तो उसको तो सीधे-सीधे समझ में आएगा। उसको नहीं लगता कि वो पूछे कि भाई अ, यदि यहाँ पर हजार बार जो है वो हरि का नाम आया है तो आप हरि का नाम जो है वो अंग्रेजी में कैसे ट्रांसलेट कर रहे हो भाई? हरि का नाम तो हमारी परंपरा में सबको पता है।
या किशन का नाम आया है या विशन का नाम आया है, तो वो क्या है?
संजय जी
पुराणों की कथाएँ साथ में जुड़ी हुई हैं। राजन कौन तुम्हारे आवे, इसका क्या अर्थ है? हाँ? सुदामा चरित्र आ रहा है, गजेंद्र मोक्ष आ रहा है, और भाई को वो कौन सी किसकी वार है वो जो आप बताते हैं?
गुरदास, भाई गुरदास।
भाई गुरदास जी की वार जो है वो पूरी की पूरी जो है वो पुराणों की है, सबकी है। आपके धन्ना जाट जो है वो भक्ति सब कर रहा है, नामदेव जी का पूरा का पूरा इसमें से साहित्य पड़ा हुआ है, एक कबीर का पड़ा हुआ है, सबका पड़ा हुआ है। यानी कि इसमें इसमें वेदांती भी हैं और इसमें इसमें वो भी हैं जो राम नाम को ब्रह्म का रूप मानते हैं, निराकार मानते हैं। इसमें वो भी जो है वो जो राम को अवतार मानते हैं। और धन धन माता देवकी, अब ये क्या है धन धन माता देवकी?
संजय जी ये तो बात ही नहीं होती ना। मैं तो संजय जी आपको बताऊं ना, जो गुरबाणी भी गाई गई है, बिलीव you मी 90% गाई नहीं गई। ये भी जो है ना उसको बीच, ये क्या करते हैं जो 10% भी गाते हैं उसके उल्टे अर्थ करते हैं उसमें से, जैसे जैसे हरि है, अब हरि जैसे हरि तो जो विष्णु सहस्त्र नाम में विष्णु के लिए 650वां है कि जो आपके जो दुख हर कर लेता है, जो आपके जो पाप हर कर लेता है, ये मतलब है। और आप कहीं भी जो ये अर्थ लगाओगे हर जगह मिलेगा। अब एक संजय जी यहाँ पे उन्होंने बनाया सिख रिसर्च इंस्टीट्यूट, मतलब जो भी कोई खालिस्तानी होती है ना, मिलियन डॉलर इनकी फंडिंग है, ये वॉशिंगटन डीसी में बैठते हैं और अनाप शनाप, और वो चला गया कोई बियर बाई साहब पॉडकास्ट में, वो कहता है हरी का मतलब हरा रंग। बताओ भैया कौन ये मजाक। संजय जी ये थिंक टैंक है, जो बंदा उस थिंक टैंक को चला रहा है जिसके मिलियंस ऑफ डॉलर्स जिनकी फंडिंग है, वो जाके जो वॉशिंगटन डीसी में जो सारे खालिस्तानी को कर रहे हैं, वो जाके इंडिया के सबसे बड़े पॉडकास्ट में जाके ये बात कर रहा है कि ये हरी है। और इन्होंने ऐसा किया हुआ है। अब जैसे ये तो गाते ही नहीं संजय जी, अब जैसे हरी बोल दिया, अब उसको कहते हैं हरी का तो कुछ भी मतलब हो सकता है। जो वर्ड्स आए हैं वो बिल्कुल एक्सप्लिसिट है। जैसे उन्होंने कह दिया सारंगधार या सारंग पानी, ये बिना विष्णु के किसी के पढ़ ही नहीं सकता, सिर्फ विष्णु के धनुष को कहा सक, जाता है सारंग। तो अब ये ये क्या मतलब है इसका? ये सारी आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट है। जैसे एक है, जैसे आपको एक मिल जाएगा वो आदि शंकर का है, न मंत्रो न तीर्थम न यज्ञ, जैसे उन्होंने वो बोला हुआ, तो उन्होंने एक बार जैसे कबीर ने अपनी अंतर हाँ राइट, तो एक बार हाँ जी शिवोम शिव, अब उन्होंने एक जगह अगर कबीर जी ने कह दिया कि मेरा नाम मेरे को उसमें जाने की जरूरत है, क्या कहते हैं ना मंदिर में जाने की जरूरत है, ना मस्जिद में जाने की जरूरत है, ना पांडे की जरूरत है, ना मौलवी की जरूरत है, उसको कहते हैं देखो जी ये, ये निकल के आ गया।
हम्म हम्म। मनोबुद्धि अहंकार चित्तानि नाहम शिवोहम शिवोहम।
बल्कि जो कबीर जी हैं, जो मैंने आपको दिखाया, आप कभी भी ऊपर लाइन पढ़ लीजिए, नीचे लाइन पढ़ लीजिए, हमेशा राम नाम राम नाम लगाई हुई है उन्होंने।
वह उसमें इसी में ये आपका जो ये निर्वाण षटकम है, इसी में न पुण्यम न पापम न <clears throat> अ, न फिर क्या है उसमें न भूल गया मैं।
हाँ हाँ, अहम भोजन से न बहुत बहुत ब्यूटीफुल है।
पुण्यम न पापम, हाँ, और उसमें उसमें क्या है कि न, न, न वे न तीर्थम न वेदा, ये ये सब उसमें आया हुआ है।
हाँ न हाँ
मुझे न तीर्थ की आवश्यकता है, न वेदों की आवश्यकता है ना।
हाँ हाँ, तो ये लिखा इस हाँ
तो वो न भोज्यम न भोक्ता चिदानंद रूपम शिवोहम शिवोहम।
राइट, स्वरूपम शिवम, हाँ जी। तो ये ऐसी एक लाइन है। अब जैसे मैं बता रहा हूँ ना संजय जी, कोई है, आप कोई बात करोगे उसमें से उल्टा जाके बोल दिया मैं ना प्रथम गणेश बनाऊं, ये <laughs> ये जवाब है। कुछ बोला मैं ना प्रथम गणेश बनाऊं, कोई बोला राम रहीम कुरान कुरान एक मत, ये ऐसे तोते की तरह ये इनको कान सिंह नाभा ने लगाया हुआ। और उसके बाद ये जो है, अच्छा संजय जी जो मैं बात कर रहा था जो बीच में रह गई, we are actually at a cross road. Sanjay ji मैंने जो आपको पढ़ा कि देखिए लोग जो सोचते हैं ना कि जैसे पढ़ाई आएगी तो उससे क्या होगा, उससे जो है लिबरलिज्म बढ़ेगा। बट मैं जब असल में जो इस्लाम का पढ़ रहा था, जब प्रिंटिंग प्रेस इंट्रोड्यूस हुआ पूरे वर्ल्ड में, तो कट्टरता बढ़ी। क्योंकि कट्टरता क्या थी कि जो मौलवी था, जो पागलपना कह रहा था ना, तो लोग अच्छा उसके उसको जिससे सुनना है सुनने, जो बाहर वाले बंदे हैं वो अपना ट्रेडिशनल फोक ट्रेडिशन ही फॉलो कर रहे थे, उसकी इतनी नहीं थी। बट जब उसको लाउड स्पीकर मिल गया, जब उसको ये सारा मिल गया, तो उसका जो पागलपन था वो सारा स्प्रेड करना शुरू कर दिया। तो आप कोई भी कंट्री पढ़ लीजिए, या टर्की ले लीजिए, या इजिप्ट ले लीजिए, after the printing press Islamic radicalization, radicalization actually increased rather than decrease. ये सिक्खी और पंजाब के साथ भी क्या हो रहा है कि ये जो सोशल मीडिया आ गया, उससे जो ये कनाडा के अंदर बैठ के या ये जो अपने SGPC के अंदर बैठ के गंदगी फैलाते थे या बकवास मारते थे, वो सारा मवाद लोगों के सामने आ रहा है। और ये यहाँ पे बुलिंग करने की कोशिश की, किसी भी हिंदू सिख की शादी हो रही है, ये लाखों बंदे उसको ट्रोलिंग कर देंगे, उस गुरुद्वारे को कर देंगे, गुरुद्वारा माफी मांग लेगा कि हमको शादी नहीं करा सकते, या किसी ने किसी बोला उसका बिजनेस को डॉक्स कर दिया, उसका बिजनेस तबाह कर दिया। So the radicalization is also like increasing, their bullying power is increasing. But the other thing is कि जो सारे फैक्ट्स दे दिए, इसका जवाब तो किसी के पास ही नहीं है। इसका जवाब तो ये है कि Puneet Sahani को जान से मार दो। बट अभी वो देखो पंच ककार का कर दिया, जो ये भी संजय जी एक साल एक सौ साल से चला आ रहा था, मैं ना प्रथम गणेश मनाऊं, मैं ना प्रथम गणेश मनाऊं, मैं ना प्रथम गणेश मनाऊं। उसका जो हमने आपके जवाब दिया है, किसी माई के लाल में है कि उसका काउंटर जवाब दे दे कि ये देवी स्तुति में लिखा हुआ है, कोई जवाब नहीं। अब ये आज मैं आपके आगे कर गया हूं, ये भी सौ सालों से बकवास ला रखी है।
<laughs> चलिए, आज हमारे पास समय कम है, तो अब हम इसको वाइंड अप करेंगे।
हाँ जी,
आपका वो जो अंतिम वीडियो है चंद्रयान वाला, अब वो चलाते हैं, वो बड़ा इंटरेस्टिंग है।
हाँ जी, हाँ ठीक है सर।
<laughs> चंद चंद्रयान वाला वीडियो जरा चलाया जाए।
ਚੰਦਰਮਾ ਕੋਈ ਧਰਤੀ ਨਹੀਂ ਹੈ ਜਾਂ ਕੋਈ
हम्म, ये है।
ਚੰਦਰਮਾ ਕੋਈ ਧਰਤੀ ਨਹੀਂ ਹੈ ਜਾਂ ਕੋਈ ਪਲੇਟਫਾਰਮ ਨਹੀਂ ਹੈ ਜਿੱਥੇ ਲੈਂਡ ਕੀਤਾ ਜਾ ਸਕਦਾ ਹੈ। ਚੰਦਰਮਾ ਤੇ ਸੂਰਜ ਲਾਈਟ ਦੇ ਸੋਰਸ ਨੇ, ਦੀਪਕ ਨੇ ਦੀਪਕ, ਚਿਰਾਗ ਨੇ ਚਿਰਾਗ। ਹੁਣ ਲੈਂਪ ਦੇ ਉੱਤੇ ਜਾਂ ਲਾਈਟ ਦੇ ਉੱਤੇ ਕੋਈ ਲੈਂਡ ਕਰ ਸਕਦਾ ਹੈ ਕੀ? ਕੋਈ ਲੈਂਡ ਥੋੜੀ ਕਰ ਸਕਦਾ ਹੈ। ਲਾਈਟਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਪੈਰ ਨਹੀਂ ਰੱਖ ਸਕਦੇ ਤੁਸੀਂ, ਉਹ ਲਾਈਟਾਂ ਨੇ, ਪਲੇਟਫਾਰਮ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ। So that means according to Gurbani ਚੰਦਰਮਾ ਤੇ ਕੋਈ ਪੈਰ ਰੱਖਣ ਨਹੀਂ ਜਾ ਸਕਦਾ ਜਾਂ ਕੋਈ ਲੈਂਡ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦਾ ਸਪੇਸਸ਼ਿਪ ਦੇ ਨਾਲ। That is not possible. ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਕਹੋਗੇ ਕਿ ਫਿਰ ਲੋ- ਇਨ- ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿੱਦਾਂ ਕਰ ਲਿਆ? ਔਰ that was fake editing, video editing ਕਰਕੇ ਥੋੜੇ ਜਿਹੇ ਪੈਸੇ ਦੇ ਕੇ ਮੈਂ ਵੀ ਜਾ ਕੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਚੰਦਰਮਾ ਤੇ ਆਪਣੀ ਵੀਡੀਓ ਬਣਾ ਕੇ ਦਿਖਾ ਸਕਦਾ ਹਾਂ।
अरे संजय जी ये ऐसे माई के लाल हैं ये। अब ये देखो, अगर अगर एडिटिंग करनी थी तो चंद्रयान टू में क्यों नहीं कर दिया? ये चंद्रयान थ्री है बेवकूफो। चंद्रयान टू में एडिटिंग कर, कहता है जी वीडियो एडिटिंग से बनाया हुआ है। चंद्र वो चंद्रमा कोई वो प्रकाश का सोर्स है वो और वो तो कोई प्लेटफॉर्म है ही नहीं, ज़मीन है नहीं, उसके ऊपर आप कदम कैसे रख दोगे? संजय जी, और आपको मैं कमाल की बात हूँ, ये जो बंदा बैठा हुआ है इसका नाम है कमलप्रीत सिंह, ये कनाडा में बैठा हुआ, ये इसने अपने नाम के आगे डॉक्टर लगाया हुआ है, इसके पास कोई डिग्री नहीं है, और ये कहता है मैं डायबिटीज़ रिवर्स कर दूँगा, जो मेरे हिसाब से जो नहीं होती, और ये खुलेआम ऐसी, और ये फ्लैट अर्थर ये कर रहा है।
हम्म। हम्म।
और कनाडा के अंदर जॉर्डन पीटरसन ने अगर कहा ये जो ट्रांसजेंडरिज्म है इसको ऐसे नहीं बोलना चाहिए, ये क्या, या ट्रूडो के खिलाफ बोला, ट्रूडो ने अपनी एजेंसियाँ छोड़ दी, उसके वो लाइसेंस लेने पे उतारूँगा। आपने सुना होगा नाम डॉक्टर जॉर्डन पीटरसन का, तो वो जो कनाडा के जो हैं वो कह रहे हैं कि आपका लाइसेंस क्यों ना ले लिया जाए, कि उसने ट्रूडो और ये ट्रांसजेंडर जो पॉलिटिक्स चलाई है उसके खिलाफ बोला। <laughs> ये तो हर जगह ही इनका पागलपन फैला हुआ है, इंडिया के अंदर के हर जगह ही मतलब पागलपन फैला हुआ है।
हम्म, हम्म। तो आज का कॉन्वर्सेशन, आज की चर्चा और यहीं पर समाप्त करते हैं। आप सभी दर्शकों को बहुत बहुत धन्यवाद, पुनीत जी को बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।
जय माँ भारती, पुलिस आगी पुलिस जी।
<laughs>